नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जेसीईआरटी द्वारा जारी किए गए क्लास 12 के लिए जियोग्राफी यानी कि भूगोल का मॉडल प्रश्न पत्र सेट टू को देखेंगे। इससे पहले हम लोग सेट वन देख चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। यह मॉडल पेपर जो है प्रथम शाब्दिक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए है, यानी कि टर्म वन के लिए है जियोग्राफी का मॉडल क्वेश्चन पेपर। इसी मॉडल क्वेश्चन पेपर आधारित आप लोगों को एग्जाम में भी पेपर देखने को मिलेगा, क्वेश्चन का लेवल ऐसा रहेगा। इस बार अधिकतर क्वेश्चन जो है मॉडल पेपर से ही देखने को मिलेगा, इसलिए मॉडल पेपर्स को अच्छे से तैयारी कीजिएगा, ठीक है। तो एक एक करके इस चैनल में अपलोड किया जाएगा, आप लोग बस इस चैनल में जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। यह सेट टू है, इससे पहले जो है सेट वन कंप्लीट हो चुका है, सेट वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह जो है यह मॉडल पेपर जो है टर्म वन के लिए है। जैसा कि इस बार सभी को पता है कि इस बार दो टर्म में एग्जाम होनी है, टर्म वन और टर्म टू, और दोनों का एग्जाम इस बार एक साथ होगी, ठीक है। टर्म वन के लिए जो है सारे के सारे क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव रहेंगे, ठीक है, यानी कि एमसीक्यू के फॉर्म में होंगे, ओएमआर सीट पर एग्जाम होंगी। और टर्म टू के लिए जो है सारे के सारे क्वेश्चंस आपका सब्जेक्टिव होंगे, यानी कि लिखित परीक्षा होगी, ठीक है। टर्म वन में आपको समय मिलेगा एक घंटा तीस मिनट और कुल पूर्णांक रहेगा आपका चालीस। समय मिलेगा आपको एक घंटा तीस मिनट, कुल पूर्णांक रहेगा आपका चालीस, ठीक है। और एक एक करके जो है हर एक पेपर का जो है पांच पांच मॉडल पेपर जो है जारी किया गया है। तो आप लोगों के लिए जो है यह दूसरा सेट है और आगे भी जो तीन सेट बचा है कंप्लीट करवा दिया जाएगा। आप लोग बस इस चैनल में जुड़े रहिए। तो चलिए इन 40 प्रश्नों को एक एक करके देख लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किसका अध्ययन आर्थिक भूगोल के अंतर्गत नहीं किया जाता है? निम्नलिखित में से किसका अध्ययन आर्थिक भूगोल के अंतर्गत नहीं किया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार होंगे, कृषि भूगोल, उद्योग भूगोल, पर्यटन भूगोल, चिकित्सा भूगोल। देखिए आर्थिक भूगोल के अंतर्गत जो है आपका आता है संसाधन भूगोल, ठीक है, संसाधन भूगोल का अध्ययन किया जाता है, कृषि भूगोल का अध्ययन किया जाता है, तीसरा हो गया उद्योग भूगोल, चौथा हो गया विपणन भूगोल, पांचवा हो गया पर्यटन भूगोल और छठा हो गया आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का भूगोल, ठीक है। इन सभी का जो है अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है कृषि भूगोल, पर्यटन भूगोल और उद्योग भूगोल, ये तीनों जो है आर्थिक भूगोल के अंतर्गत जो है अध्ययन किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर घ में जो दिया हुआ है चिकित्सा भूगोल, ठीक है, इसका अध्ययन नहीं किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर घ सही होगा। नेक्स्ट है सैन्य भूगोल मानव भूगोल के किस भाग का किस शाखा का भाग है? देखिए सैन्य भूगोल जो है राजनीतिक भूगोल के अंतर्गत आता है, राजनीतिक भूगोल के अंतर्गत आता है आपका निर्वाचन भूगोल और सैन्य भूगोल, ठीक है, निर्वाचन भूगोल और सैन्य भूगोल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क, राजनीतिक भूगोल। नेक्स्ट है आपके सामने कि विश्व की कुल जनसंख्या का आ, कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है? उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है। विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है? आपको याद रखना है 4.8 परसेंट, एट परसेंट, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जीरो पॉइंट फाइव पर, प्रति, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट जो दिया हुआ है यहाँ पर ये असियाना, असिनिया का हो जाएगा, ठीक है, असिनिया का। और eight point five percent, eight point five percent जो दिया हुआ है ये लैटिन अमेरिका हुआ कैरेबियन का दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपको एग्जाम में पूछता है कि विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या लैटिन अमेरिका व कैरिबियन में पाई जाती है, तो आपको आंसर देना है 8.5%, ठीक है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है यहाँ पर जो उत्तरी अमेरिका दिया हुआ है इसके, इसके जगह अगर यहाँ पर आता असिनिया, ओसी, ओसिनिया, तो यहाँ पर आपको आंसर देना था 0.5%। यहाँ पर पूछा है उत्तरी अमेरिका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 4.8%, ठीक है, ऑप्शन नंबर घ सही होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल को फॉलो जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट आपके सामने की जनसंख्या आकार में विश्व में ब्राजील का कौन सा स्थान है? जनसंख्या आकार में विश्व में ब्राजील का कौन सा स्थान है? तो आपको याद रखना है पांचवा, ठीक है, पांचवा। प्रथम स्थान आपका चीन का है, प्रथम स्थान में जो है चीन है, दूसरे स्थान पर भारत, तीसरे स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका। और यहाँ पर पूछा है कि जनसंख्या आकार में विश्व में ब्राजील का कौन सा स्थान है, तो आपको आंसर देना है पांचवा। पांचवें स्थान पर जो है ब्राजील है। और अगर आपको एग्जाम में पूछता कि जनसंख्या आकार में विश्व में चीन का स्थान, तो आपको आंसर देना था प्रथम, दूसरे स्थान पर आता है आपका भारत, तीसरे स्थान पर आता है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। क्लियर है। नेक्स्ट है आपके सामने कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कौन सा कारक है? जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कौन सा कारक है? यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है भू आकृति, जलवायु, जल की उपलब्धता, इनमें से सभी, इनमें से सभी। देखिए इस क्वेश्चन का, देखिए जनसंख्या वितरण तथा घनत्व को प्रभावित करने वाले कारकों को तीन वर्गों में रखा गया है। पहला हो गया भौगोलिक, दूसरा हो गया आर्थिक, तीसरा हो गया सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। लेकिन भौगोलिक के अंतर्गत आता है आपका जल की उपलब्धता, भू आकृति, जलवायु, मृदाएं, ठीक है। भू आकृति आता है, जलवायु भी आता है और जल की उपलब्धता भी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है, इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके सामने कि ईसा की पहली शताब्दी में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? ईसा की पहली शताब्दी में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? तो आपको आंसर देना है यहाँ पर तीस करोड़ से कम, ऑप्शन नंबर क सही होगा, तीस करोड़ से कम। नेक्स्ट है आपके सामने थॉमस माल्थस ने अपने सिद्धांत को किस वर्ष प्रतिपादित किया? थॉमस माल्थस ने अपने सिद्धांत को किस वर्ष प्रतिपादित किया? तो आपको आंसर देना है सेवनटीन नाइनटी एट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ख सही होगा।
नेक्स्ट है आपके सामने, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कौन सा प्रमुख आर्थिक कारक नहीं है? जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला कौन सा प्रमुख आर्थिक कारक नहीं है? तो देखिए यहाँ पर दिया आर्थिक कारक यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि ऑप्शन में दिया हुआ है भू आकृति, भू आकृति, मृदा और जलवायु, ये तीनों जो है ना आर्थिक जलवायु, मृदाएं और भू आकृति, ये तीनों जो है ये भौगोलिक के अंतर्गत आता है। जनसंख्या वितरण तथा घनत्व को प्रभावित करने वाले कारकों को तीन वर्गों में रखा गया है, भौगोलिक, आर्थिक और सामाजिक एवं सांस्कृतिक। तो इनमें जो यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ पर भू आकृति, मृदाएं और जलवायु तीनों जो है भौगोलिक के अंतर्गत आता है। तो तीनों जो है प्रभावित करने वाले कारक हो रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर घ यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, खनिज। ठीक है, यहाँ पर प्रश्न में थोड़ा गड़बड़ दिया हुआ है, यहाँ पर प्रश्न में थोड़ा गलत दिया हुआ है। यहाँ पर दिया रहता कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला कौन सा प्रमुख आर्थिक कारक नहीं है, कौन सा प्रमुख आर्थिक कारक नहीं है, तो यहाँ पर आपको आंसर देना है खनिज। ठीक है, ऑप्शन नंबर घ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, नेक्स्ट है आपके सामने, जन्म और मृत्यु के अतिरिक्त जनसंख्या आकार को परिवर्तित करने वाले कारक है। जन्म और मृत्यु के अतिरिक्त जनसंख्या आकार को परिवर्त, परिवर्तित करने वाले कारक है प्रवास, उत्प्रवास और अप्रवास, तीनों। ठीक है, तीनों जो है यहाँ पर सही होंगे, तो ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा आपका, इनमें से सभी। नेक्स्ट आपके सामने कि 2025 ईस्वी तक विश्व की जनसंख्या लगभग कितनी हो जाएगी? 2025 ईस्वी तक विश्व की जनसंख्या लगभग कितनी हो जाएगी? तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ 600 करोड़, 700 करोड़, 800 करोड़ और 900 करोड़। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर गोवा हो जाएगा। ठीक है, 800 करोड़ हो जाएगा, लगभग 800 करोड़ के आसपास हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर गोवा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के कितने देशों का लिंग अनुपात प्रतिकूल है? विश्व के कितने देशों का लिंग अनुपात प्रतिकूल है? बहत्तर, दो सौ तैंतालीस, एक सौ उनतालीस और बासठ। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए में जो दिया हुआ है, यानी कि क में दिया हुआ है बहत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश का आयु लिंग पिरामिड घंटी के आकार का है? निम्नलिखित में से किस देश का आयु लिंग पिरामिड घंटी के आकार का है? घंटी के आकार का है, आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर क सही होगा, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, और इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। नेक्स्ट है आपके सामने की निम्नलिखित में से, ये तो हो गया आपका। नेक्स्ट है आपके सामने, विकसित विकसित देशों में कौन सी क्रिया सबसे कम की जाती है? विकसित देशों में कौन सी क्रिया सबसे कम की जाती है? यहाँ पर दिया हुआ है प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका प्राथमिक।
विकसित देशों में कौन सी क्रिया सबसे कम की जाती है? प्राथमिक। नेक्स्ट आपके सामने संकीर्ण आधार और शंकुकार शीर्ष वाले पिरामिड, सुंडाकार शीर्ष वाले पिरामिड किस तरह की स्थिति को दर्शाता है? संकीर्ण आधार और सुंडाकार शीर्ष वाले पिरामिड किस तरह की स्थिति दर्शाता है? उच्च जन्म और मृत्यु दर, निम्न जन्म और मृत्यु दर, उच्च जन्म और निम्न मृत्यु दर, निम्न जन्म और उच्च मृत्यु दर। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर पूछा है कि संकीर्ण आधार और सुंडाकार शीर्ष वाले पिरामिड, तो निम्न जन्म और मृत्यु दर हो जाएगा, ठीक है, निम्न जन्म और मृत्यु दर ऑप्शन नंबर ख सही होगा, ऑप्शन नंबर ख। नेक्स्ट है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का स्तंभ है? मानव विकास का स्तंभ है समता, उत्पादकता, सतत पोषणीयता और उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो है समता, उत्पाद उत्पादकता और सतत पोषणीयता, तो इनमें से ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है, इनमें से सभी। नेक्स्ट आपके सामने देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को ध्यान से देखिएगा। मानव विकास सूचकांक स्कोर, मानव विकास सूचकांक स्कोर 0.701 से 0.799 के बीच का स्तर क्या कहलाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम के लिए। अति उच्च सूचकांक, उच्च सूचकांक, मध्यम सूचकांक, निम्न सूचकांक, तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा उच्च सूचकांक। देखिए मैं यहाँ पर आपको बता देना बता देना चाहता हूँ, देखिए अगर आपको एग्जाम में यहाँ देखिए यहाँ पर चेंज करता है क्वेश्चन में, यहाँ पर जो है दिया हुआ है जो स्कोर, इस स्कोर को चेंज कर देता है एग्जाम में। देखिए 0.800 से अगर अधिक हो तो मानव विकास का स्तर जो है अधिक अति उच्च होता है, अति उच्च। 0.701 से 0.799 के बीच हो तो मानव विकास स्तर का जो स्कोर होता है, मानव विकास स्तर जो होता है आपका मध्यम होता है, ठीक है, नहीं उच्च होता है, उच्च। और 0.550 से 0.700 अगर रहता है स्कोर तो मानव विकास का जो स्तर होता है वो मध्यम होता है। और 0.549 से अगर कम हो स्कोर, अगर 0.549 से कम हो तो मानव विकास का स्तर जो है निम्न होता है। तो यहाँ पर पूछा है कि 0.701 से 0.799 के बीच, तो इसका मानव विकास स्तर जो है उच्च होगा, उच्च सूचकांक, तो ऑप्शन नंबर ख सही होगा, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ निम्न सूचकांक का, निम्न सूचकांक हो जाएगा आपका 0.549 से कम, ठीक है। और मध्यम सूचकांक जो है 0.550 से आपका 0.700 के बीच में अगर रहता है तो मध्यम, और उच्च का भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, उच्च का हो जाएगा, उच्च का तो हो गया, अति उच्च का हो जाएगा आपका 0.800 से अधिक हो जाएगा, ठीक है, 0.800 से अधिक, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके सामने, उच्च मानव विकास समूह में कितने देश सम्मिलित है? उच्च मानव विकास समूह में कितने देश सम्मिलित है? आपको याद रखना है 53। मानव विकास सूचकांक में भारत के किस राज्य का स्तर बेहतर है? मानव विकास सूचकांक में भारत के किस राज्य का स्तर, स्तर जो है बेहतर है? केरल, आपको याद रखना है केरल। नेक्स्ट है, इनमें से कौन विन्यास के आधार पर ग्राम का प्रकार नहीं है? निम्न, निम्न, इनमें से कौन विन्यास के आधार पर ग्राम का प्रकार नहीं है? मैदानी ग्राम, तटीय ग्राम, पठारी, पशुपालक। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका पशुपालक ग्राम, ठीक है, पशुपालक। नेक्स्ट आपके सामने, च्युइंगम किस वृक्ष से प्राप्त होता है? च्युइंगम किस वृक्ष से प्राप्त होता है? आपको याद रखना है जेपोटा वृक्ष, याद रखिएगा जेपोटा, ऑप्शन नंबर घ सही होगा, जेपोटा वृक्ष से, ठीक है, च्युइंगम जो है प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर घ सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने, देखिए देखिए इस बार फाइनल एग्जाम में अधिकतर क्वेश्चंस जो है इन मॉडल पेपर से ही देखने को मिलेगा, इसलिए मॉडल पेपर्स को अच्छे से तैयारी कीजिएगा, ठीक है, एक एक करके सभी को कंप्लीट कर लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट आपके सामने कि रेनडियर कहाँ पाया जाता है? रेनडियर कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन में दिया हुआ है अमेजन बेसिन में, कांगो बेसिन में, आर्कटिक और ध्रुवीय क्षेत्रों में, पंपास। पंपास, तो ऑप्शन नंबर गोवा सही होगा, आर्कटिक और उपध्रुवीय क्षेत्रों में। नेक्स्ट आपके सामने कि इनमें से कौन कौन शीतोष्ण घास मैदान का उदाहरण नहीं है? यहाँ पर प्रेयरी, पंपास, स्टेपी और मानसूनी दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर राइट होगा, मानसूनी प्रदेश। यहाँ पर बोला है कि शीतोष्ण घास मैदान का उदाहरण नहीं है, तो आपको याद रखना है मानसूनी प्रदेश। फजेंडा शब्द का प्रयोग किस फसल के बागान के लिए किया जाता है? फजेंडा, फजेंडा शब्द का प्रयोग किस फसल के बागान के लिए किया जाता है? कॉफी बागान के लिए, ऑप्शन नंबर ख सही होगा, कॉफी बागान। नेक्स्ट आपके सामने देखिए क्वेश्चन नंबर 24, किस कृषि प्रणाली में सर्वाधिक कार्य यंत्रों द्वारा संपन्न किए जाते हैं? ऑप्शन में दिया हुआ है गहन निर्वाह कृषि, रोपण कृषि, मिश्रित कृषि और विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि। तो इनमें से राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ख सही हो जाएगा, विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि। इनमें से कौन कुटीर उद्योग का उदाहरण है? पत्थर एवं मिट्टी के बर्तन, लोहा इस्पात, तांबे का सूती वस्त्र। तो इनमें से कुटीर उद्योग का उदाहरण है पत्थर एवं मिट्टी के बर्तन, ठीक है, ऑप्शन नंबर क सही होगा। नेक्स्ट है देखिए क्वेश्चन नंबर 26, भारत का कौन सा उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र का नहीं है?
भारत का कौन सा उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र का नहीं है? टिस्को, विस्को, इसको, मिस्को। तो इनमें से राइट हो जाएगा आपका TISCO, T I S C O, TISCO. TISCO का जो फुल फॉर्म है Tata iron and steel company, Tata iron and steel company, लोहा लोहा टाटा लोहा इस्पात कंपनी, ठीक है, टाटा लोहा इस्पात कंपनी, इसकी स्थापना जो है 1907 में हुई थी, 1907 में हुई थी, ठीक है। टिस्को, ऑप्शन नंबर क सही होगा। 1907 में इसकी स्थापना की गई थी, ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके सामने की संचार किस आर्थिक क्रिया के अंतर्गत आता है? प्राथमिक, तृतीयक, द्वितीयक, चतुर्थक। देखिए संचार, यहाँ पर पूछा है कि संचार किस आर्थिक क्रिया के अंतर्गत आता है, तो आपको आंसर देना है यहाँ पर हो जाएगा आपका तृतीयक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने कि इनमें से कौन सी क्रिया चतुर्थक क्रिया के अंतर्गत आती है? चतुर्थक क्रिया के अंतर्गत आती है मत्स्य, परिवहन, अनुसंधान, सूचना प्रौद्योगिकी, विनिर्माण। तो यहाँ पर चतुर्थक क्रिया के अंतर्गत जो है आपका अनुसंधान, सूचना प्रौद्योगिकी आ जाएगा। मत्स्य पालन जो है आपका प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत आता है। नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने विकास का मुख्य ध्येय किस रूप में देखा है? नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने विकास का मुख्य ध्येय किस रूप में देखा है? स्वतंत्रता में वृद्धि, समता, स्वास्थ्य, कल्याण। इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका कल्याण, ऑप्शन नंबर घ सही होगा। नेक्स्ट है लामा मुख्यतः किस पर्वतीय भागों में पाया जाता है? लामा मुख्यतः किस पर्वतीय भागों में पाया जाता है? लामा आपको याद रखना है एंडीज पर्वत के अंदर, ठीक है, एंडीज पर्वत पर्वतीय भागों में जो है पाया जाता है लामा, ऑप्शन नंबर ख सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए नेक्स्ट है आपके सामने, यूनानी शब्द मेगालोपोलिस का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? यूनानी शब्द मेगालोपोलिस का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? Jean Gottmann, Jean Gottmann. जो गांव झीलों, तालाबों आदि के चारों ओर बस्ती बस जाना से विकसित होते हैं, जो गांव झीलों, तालाबों आदि के चारों ओर बस्ती बस जाना से विकसित होते हैं, कौन सा प्रतिरूप कहलाते हैं? वृत्ताकार कहलाते हैं, ठीक है, वृत्ताकार याद रखिएगा। भारत में कौन सा नगरीय क्षेत्र छावनी बोर्ड स्थित नहीं है? भारत में, भारत के कौन सा नगरीय क्षेत्र में छावनी बोर्ड स्थित नहीं है? ऑप्शन में दिया हुआ है रामगढ़, वाराणसी, रांची, धनबाद। तो राइट हो जाएगा आपका रांची का, ठीक है, रांची हो जाएगा। इनमें से कौन नियोजित नगर का उदाहरण है? Canberra, Ranchi, Mexico City, Kanpur. इनमें से कौन नियोजित नगर का उदाहरण है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कैनबरा। नेक्स्ट देखिए, मर्काटो विकसित बाजार किस महाद्वीप में स्थित है? मर्काटो विकसित बाजार किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया के अंदर, ठीक है, एशिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा नगर की योजना किसने बनाई थी? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा नगर की योजना किसने बनाई? कारबुजियर, कारबुजियर ने, ठीक है, कारबुजियर। फिर से रिपीट कर रहा हूं, कारबुजियर, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हो गया, थर्टी सेवन होगा। शिकागो शहर किस देश में स्थित है? शिकागो शहर किस देश में स्थित है? शिकागो शहर जो है ना संयुक्त राज्य अमेरिका, याद रखिएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है शिकागो शहर। इनमें से कौन एक द्वितीय क्रिया का उदाहरण नहीं है? इनमें से कौन एक द्वितीय क्रिया का उदाहरण नहीं है? कपड़ा निर्माण, सेवा क्षेत्र, मछली पकड़ना, लोहा इस्पात निर्माण। मछली पकड़ना जो है प्राथमिक क्रिया का उदाहरण है, यहाँ पर दिया हुआ है सेवा क्षेत्र, लोहा इस्पात निर्माण। तो देखिए यहाँ पर पूछा है कि द्वितीय क्रिया का उदाहरण नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर मछली पकड़ना। मछली पकड़ना तो प्राथमिक है तो ये राइट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर सेवा क्षेत्र भी दिया हुआ है। देखिए सेवा क्षेत्र जो है ना तृतीय क्रिया के अंतर्गत आता है, तृतीयक, ठीक है। यहाँ पर आपको पूछा है कि द्वितीय क्रिया का उदाहरण नहीं है, द्वितीय क्रिया के अंतर्गत आपका लोहा इस्पात आ जाएगा और कपड़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर दो ऑप्शन सही हो रहे हैं, तो इनमें से एग्जाम में कोई एक दिया रहेगा, ठीक है, मछली पकड़ना या तो सेवा क्षेत्र, कोई एक दिया रहेगा, ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट आपके सामने है कि इनमें से कौन सांस्कृतिक नगर है? इनमें से कौन सांस्कृतिक नगर है? जमशेदपुर, चंडीगढ़, प्रयागराज, गांधीनगर। यहाँ पर क्या पूछा है कि इनमें से कौन सांस्कृतिक नगर, देखिए सांस्कृतिक नगर जो है इसके इनमें से राइट हो जाएगा आपका प्रयागराज, ठीक है, ऑप्शन नंबर ख सही होगा, प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है ध्यान से देखिएगा। आमूलवादी विचारधारा के निर्धनता के कारण बंधन और सामाजिक असमानता की व्याख्या के लिए किसके सिद्धांत का प्रयोग किया? आमूलवादी विचारधारा के निर्धारण निर्धनता के कारण, निर्धनता के कारण यानी कि गरीबी के कारण बंधन और सामाजिक असमानता की व्याख्या के लिए किसके सिद्धांत का प्रयोग किया था? किसका प्रयोग किया? तो आपको याद रखना है मार्क्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, मार्क्स। तो दोस्तों ये थे 40 वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और इस चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ही वीडियो मिलती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, जय भारत।